यूपी के याग्रा में दिल्ली कानपुर हाइवे पर भीशन हाथसा हो गया एत्मादौला शेत्र में मंडी समिती के सामरे कंटेनर से स्कॉर्पियो कार की भीशन टक्कर हो गए बताया जा रहा है कि कार में 12 लोग सवार थे दर्दनाख हाथसे में 8 लोगों की मौके पर ही मौत हो गए जबकि 3 की हालत गंभीर बताई जा रही है और एक ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एतमादपुर की ओर से आ रही एक स्कॉर्पियो गाड़ी अचानक अनिंत्रित होकर डिवाइडर तोड़ते हुए रॉंग साइट पर चली गए इसी बीच राम बाप की ओर से एक कंटेनर आ रहा था स्कॉर्पियो उसी कंटेनर से जाटक रही स्कॉर्पियो में सवार सभी मिन तक बिहार के बताए जा रही है आदो यहां खनाए सानगार लग कर दिखाने एक एक स्कॉर्पियो जो की खार खर नमबती है और एक ट्रॉला जो इस्कॉर्पियो अपने साइड से त्याइडर को प्रॉस करके भी साहिडाई है स्कॉर्पियो तक रही है कि अफिफ। फिलहार मौके पर पहुची पुलिस ने शवो को पोस्ट मॉटम के लिए भेज़ दिया है और घायलो को एसेन मेडिकल कॉलिज में भर्ती करा गया है न्यूस डेस्क कि बहुत को